सलमान खान को लेकर आ गई बहुत बड़ी खबर, टेंशन में आ गया बॉलीवुड छोड़ने वाले हैं गैलेक्सी अपार्टमेंट। भाई ने मीडिया के सामने आकर कह दी बहुत बड़ी बात, जिस बात का डर था वही हुआ। पिता सलीम खान ने दी सलमान को चेतावनी, समझा रहे थे अरबाज और सोहेल। बहन अर्पिता का रो रो कर बुरा हाल, रिक्वेस्ट कर रहे थे आयुष शर्मा। क्या मान गए हैं सलमान सबकी बात? अब गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर नहीं लगेगी फैंस की भीड़, छोड़ना पड़ेगा सलमान को अपने पिता का घर, बनाना पड़ेगा कोई और ठिकाना। क्या डर गया है बॉलीवुड का भाईजान या बात कुछ और है? वैसे बॉलीवुड में डर का नाम ही सलमान खान है, लेकिन इस वक्त बॉलीवुड का दबंग अपनी निजी ज़िंदगी को लेकर बहुत परेशान है। पूरा परिवार सलमान को रिक्वेस्ट कर रहा है, पिता सलीम भी समझा रहे हैं, भाई सुहेल और अरबाज पूरा ज़ोर लगा रहे हैं। बार बार अर्पिता सलमान के पास आकर अपने भाई को समझा रही है, आयुष शर्मा भी अपने साले सलमान खान को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। आखिर सलमान खान पर वो कौन सी मुसीबत आ गई जिसकी वजह से सलमान को मजबूरन अपना सबसे पसंदीदा घर छोड़ना पड़ रहा है, जिस घर में सलीम खान बरसों से रह रहे हैं और अपनी बेटी को पाल पोस कर इस मकान तक पहुंचाया है, क्या उस मकान को छोड़ना पड़ेगा? जबकि सलमान की इस मुसीबत की घड़ी में मुंबई के मुख्यमंत्री उनके साथ चट्टान की तरह खड़े हो गए। बावजूद इसके सलमान खान के सामने वो कौन सी मजबूरी आ गई जिसकी वजह से सलमान के दिल का टुकड़ा गैलेक्सी अपार्टमेंट को सलमान को छोड़ना पड़ रहा है? क्या कुछ हुआ है? सलमान के भाई ने मीडिया के सामने आकर क्या कहा है, सब कुछ हम आपको डिटेल में बताएँगे। उससे पहले हम आपसे जानना चाहते हैं कि क्या सलमान खान को अपना गैलेक्सी अपार्टमेंट छोड़ देना चाहिए, कहीं और शिफ्ट हो जाना चाहिए या वहीं रहना चाहिए? कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर दें। बता दें कि कुछ हफ्ते पहले मुंबई के बांद्रा में सलमान खान के घर के बाहर दो अज्ञात लोगों ने फायरिंग की घटना को अंजाम दिया। पुलिस मामले की जांच कर रही है और अब तक चार लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है। इतना ही नहीं, इस घटना के बाद उनके घर छोड़ने की भी खबरें लगातार आ रही हैं। हाल ही में सलमान के भाई अरबाज खान ने इसको लेकर अपनी चुप्पी तोड़ी और बताया कि क्या प्लान है। हाल ही में अरबाज खान से पूछा गया कि क्या सलमान खान और पूरा परिवार एहतियात के तौर पर इस घर को छोड़ेगा। सलमान अपने पूरे परिवार के साथ मुंबई के बांद्रा में स्थित गैलेक्सी अपार्टमेंट में रहते हैं, जहां अक्सर उनके फैंस भी उनकी एक झलक पाने के लिए आसपास इकट्ठा होते हैं, जिसकी कई फोटो वीडियो भी सामने आती रहती है, फिर चाहे वो ईद का मौका हो या फिर उनके बर्थडे या किसी त्योहार का मौका। इसी बीच अरबाज खान से घर को बदलने के बारे में सवाल किया गया। जूम से बात करते हुए अरबाज ने कहा कि आपको लगता है कि ये खत्म हो जाएगा? जैसे कल अगर आप जगह बदलते हैं तो आपको लगता है कि अगर कोई खतरा है तो ये दूर हो जाएगा? अगर ऐसा होता है तो हाँ, हर कोई ऐसा फिर ऐसा ही करेगा, लेकिन असलियत ये है कि ये खत्म नहीं होने वाला। तो क्या आप चलते रहते हैं और ऐसा करते हैं या आप सिर्फ एहतियात बरतते हैं? अरबाज ने बताया कि उनके पिता और मशहूर लेखक सलीम खान दशकों से इस घर में रह रहे हैं। उन्होंने ये भी बताया कि उनके भाई सलमान ने भी अपनी जिंदगी का एक बड़ा हिस्सा इसी घर में बिताया है और यहाँ बिता रहे हैं। अरबाज ने कहा कि ये उनका घर है। अरबाज ने कहा कि कोई भी ये नहीं कह रहा कि ये जगह खाली करो और हम तुम्हें जाने देंगे, ऐसा नहीं है। केवल एक ही चीज जो कोई कर सकता है वो है हाई लेवल की सावधानी बरतना।
व्यक्तिगत रूप से या सरकार जो आपको दे। अरबाज ने कहा कि वो केवल एक ही चीज कर सकते हैं कि सामान्य तौर पर अपनी लाइफ जिए। जानकारी के लिए बता दें कि सलमान खान बॉलीवुड के वो अभिनेता हैं जो किसी से डरते नहीं। उनका मानना है कि जब जो घटना होनी है वो होगी, अगर अल्लाह चाहेगा तो होकर रहेगा। मैं किसी के डर से अपनी जिंदगी में कोई परिवर्तन करने वाला नहीं हूं। मैं बिंदास जीता हूं और बिंदास जीता रहूंगा। मुझे किसी की धमकी से कोई फर्क नहीं पड़ता। वैसे सलमान खान की आगे पीछे सरकार ने इतनी सुरक्षा तैनात कर दी है कि उनके पास परिंदा भी आने से कतराएगा। इस मुश्किल घड़ी में सलमान खान के लिए उनके फैन दिन रात दुआ करते हैं और सलमान खान जिनकी मदद करते हैं उनका परिवार भगवान से सलमान के लिए उनकी सलामती की बार बार दुआ करता है, क्योंकि सलमान बॉलीवुड के इकलौते ऐसे अभिनेता हैं जिन्होंने देश सहित दुनिया भर में लाखों लोगों को नई जिंदगी दी है।